हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Jugadu kitchen में। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं चंद्रकला गुजिया की रेसिपी। इसे रस वाली गुजिया भी बोलते हैं और ये ज़्यादातर होली पे बनाया जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने लिया है यहाँ पे 2 कप मैदा और यहाँ पे हमने 1/4 कप घी लिया हुआ है। हम इसे मोइन देने वाले हैं। घी को हमने यहाँ पे पिघलाकर यूज किया हुआ है। हम मैदा और घी को अच्छे से मिला लेंगे। अब हम हल्का गर्म पानी लेंगे और उससे एक सख्त आटा लगा लेंगे। पानी आप थोड़ा थोड़ा करके डालें, एक बार में पूरा पानी ना डालें। आटा हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए इसी तरह से रख के छोड़ देंगे, ये अपने आप ही सेट हो जाएगा। यहाँ पे हमने खोया लिया हुआ है। खोया पहले से ही भुना हुआ था, इसीलिए हम इसमें बस ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रहे हैं और इसमें चीनी पहले से ही मिला हुआ था, इसीलिए हमने इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं ऐड किया है। अब हमें इस तरह से पूड़ी बेल लेने हैं। हम यहाँ पर बेल कर पूड़ी बना रहे हैं। अगर आप चाहें तो एक बड़ा रोटी बना लें और ग्लास से पूड़ी के शेप का कट कर लें। और इस तरह से हमने पेड़े के आकार का खोया यहाँ पे डाल लिया है और हमने इसके चारों ओर मैदा और पानी का एक घोल तैयार किया हुआ था, उससे मिला देंगे ताकि जब हम इसके ऊपर से एक और पूड़ी डाल के इसे बंद करें तो वह आसानी से बंद हो जाए और खुले नहीं। अब हम इसके ऊपर से, जैसा कि मैंने बताया, एक और पूड़ी डाल लेंगे और इसे इस तरह से हाथों की मदद से बंद कर देंगे। इसे आप अच्छे से बंद करें, नहीं तो ये तेल में जाते ही खुल जाएगा। हम इस तरह से इसे दबाएंगे अंदर से और मोड़ लेंगे। इसे दबाना है और मोड़ लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसे हम अच्छे से गूंथ कर तैयार कर लेंगे।
हम इसे चारों ओर से इस तरह से दबाकर मोड़ते जाएंगे और इसे चारों ओर से गूंथ लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं चंद्रकला का शेप कितना अच्छा निकल कर आया है। ये देखिए, हम इसी तरह से बाकी सारे चंद्रकला को भी तैयार कर लेंगे। हमने इसे इस तरह से फिर से एक पेड़ा डाल लिया है और हम इसके चारों ओर हमने जो मैदा और पानी का घोल तैयार किया है उसे लगा देंगे ताकि इसकी नमी बनी रहे और इसे अच्छे से चिपका लेंगे। अब हम इसे फिर से इस तरह से चारों ओर से गूंथ कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमारा दूसरा चंद्रकला भी लगभग तैयार हो चुका है। आपको इसी तरह से इसे तैयार करना है। इस बात का भी ध्यान रखें कि हमें इसमें बहुत ज़्यादा खोया नहीं डालना है, नहीं तो ये फ्राई करते समय फट जाएगा। और इसमें बहुत कम भी खोया नहीं डालना है, नहीं तो वो स्वाद अच्छा नहीं आएगा। इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि आप इसे 1 से 2 हफ्ते तक फ्राई करने के बाद फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो एक बार बनाइए और लगभग 2 सप्ताह तक खाइए। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा क्योंकि हमने मावा को भी फ्राई किया हुआ लिया हुआ है और चंद्रकला को भी हम लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून लेते हैं। हमने चंद्रकला तैयार कर लिया है। अब हमने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया हुआ है, इसी में हम चंद्रकला को फ्राई करने वाले हैं। हमें गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखना है और एक एक करके हम यहाँ पे चंद्रकला को डालेंगे और इसे फ्राई कर लेंगे।
आपको गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखना है ताकि ये अंदर से अच्छे से पक पाए। हमें इसे चारों ओर से अलट पलट कर पका लेना है। यहाँ पे हमने पहला बैच तैयार कर लिया है। अब हम इसी तरह से दूसरी बार भी चंद्रकला एक एक करके डालेंगे और इसे इस तरह से फ्राई करके निकाल लेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पे एक एक करके सारी चंद्रकला को अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम यहाँ पे बनाने वाले हैं चीनी की चाशनी। जितना चीनी हमें लेना है उतना ही पानी लेना है। जिस कप से आप चीनी लें उसी कप से उतना ही पानी लें। इसे आप बीच बीच में इस तरह से चलाते भी रहें। यहाँ पे हमने बिल्कुल थोड़ी सी इलायची कूट करके चाशनी में डाल दी है। ये देखिए, चाशनी में उबाल आने लगा है, ये लगभग तैयार हो चुका है। हम इसे अब गैस से उतार लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे।
अब हम एक एक करके चंद्रकला को चाशनी में डुबो लेंगे इस तरह से और इसे थोड़ी देर के लिए इसमें रहने देंगे 1 से 1.5 मिनट तक, और उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। इस तरह से आपको चंद्रकला को चाशनी में डालना है और 1 से 1.5 मिनट के बाद इसे निकाल लेना है। अब आइए हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। हमने यहाँ पे सारे चंद्रकला को एक जगह रख लिया है। इसके ऊपर हम थोड़ी सी चाशनी डाल देंगे। और इसके बाद हम इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालकर गार्निश कर लेंगे। तो लीजिए, तैयार है हमारी रसभरी गुजिया या चंद्रकला।
आइए अब हम इसे तोड़कर दिखाते हैं। ये देखिए ये कितना इवनली स्प्रेड हुआ है। तो इस होली आप हमारी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।